गुजरा जम्मे उसके घर करीब से घर उसका सजाया जा रहा था घर में सूर बहुत था पता लगाया मैंने तो उसका निकाय होने जा रहा था जाकर देखा मैंने खिड़की से तो बहुत खुस नजर आ रही थी उसकी सहलिया सजा रही थी उसे और वो खुद कर आईने में देखकर बहुत इत्रा रही थी सोचा जाकर मैं बात कर लूँ उससे लेकिन आज मेरा मेला लवाज मेरी उकाद बता रही थी उसके घर की देहलीज में बारात आई मेहगी गाड़ियों का मेला था मैं बस दिल से अमीर लड़का सड़क के किनारे चुप चाप खड़ा हुआ था उस रात मैं रोया नहीं खुल कर हसा मैंने सोचा क्या गरीब की महपत का सोदा हो गया उस रात मैं रोया नहीं खुल कर हसा मैंने सोचा क्या गरीब की महपत का सोदा हो गया वो रुकसत हो गई चमचमाती कार से और मैं घर लोटाया दिल में बहुत सारा दर लेकर और किराई की कार से खुदा के कहर से तो डरो यारो हर किसी का बुरा चाहते हो तो किसी का तो अच्छा करो यारो और जब खुदा की अदालत में इंसाफ होता है तो वही जज, वही वकील, वही गबा होता है परना दुनिया की अदालतों में इंसाफ की देवी की आँखों में परदा लगा होता है अब इस दुनिया की बीड से दूर होकर समसान जाकर मैं अपना अकेला पंदूर करता हूँ और कोई अपना सा नहीं लगता जिससे मैं बात करूँ इसलिए समसान में बैटकर मुर्दों से बात किया करता हूँ ए मोहबद तेरी बस्ती में मुझे छोड़कर सभी बेचारे है क्या जो सारा दर्द मेरे हिस्से आता है क्या दर्द से ही मोहबद करलो मैं क्या दर्द से ही मोहबद करलो मैं अब तो मुझे मेरी खुछी में भी दर्द ही नजर आता है हम भी बरबाद है महबत में लेकिन काम हमें भी करना पड़ता है कि हम भी बरबाद है महबत में लेकिन काम हमें भी करना पड़ता है घरवाले नाकारा ना समझें इसलिए सुबह सुबह उठकर काम पर जाना पड़ता है और फर्क सिर्फ इतना है लड़का और लड़की की मुहबत में, अगर लड़की की आँखों से एक आँसू गर गया, तो सारा जमाना पोचने आ जाता है, और लड़के का खोन भी बे गया, तो उसे खुदी मरहम लगाना पड़ता है क्या पता एक दिन में मसूर हो जाऊं, तुम मुझे पाना भी चाहो और मैं तुम से दूर हो जाऊं, और आज सफर में हूँ, तो सभी नाकारा समझ रहे हैं मुझे, कल का क्या पता मैं भी गरी मा का लाडला अमीर हो जाऊं कि बाप अपनी बेटी के लिए क्या कुछ नहीं करता है, अपनी जिन्दगी भर की कमाई लगाकर अपनी बेटी को बिदा करता है, और रोता है बच्चों की तरह बेटी को डोली में वठा कर, जो हमेशा अपनी बेटी के लिए अपने चेहरे में मुस्कान रखता है और वो लोग कितने बुरे होते हैं जो उस बाप की फूल जैसी बेटी को मारते पीडते जलील करते हैं बरना बाप अपनी बेटी को अपने घर में रानी बेटी की तरह रखता है सुक्रिया वाई